Hello guys, welcome back to my channel. मेरा नाम Sandeep Roy Mandal और आप लोग देख रहे हैं channel Exploring Assam and Fishing। आप लोग सोचो मैं क्या कर रहा हूँ। गाइस, येलो दालिया ये मैंने बोया था और मुझे दिखाना था, इतने सारे फ्लावर्स तो ये खिले हैं, इसलिए ही मैंने इस तरीके से video किया। एनीवेज, पता है कि फ़नी लग रहा था ना, इग्नोर कीजिए। तो मैं क्या करने वाला हूँ, आज हमारा जो टैंक है, fish tank है, जो Goldfish का टैंक है बेसिकली, उसको अपडेट करने वाला हूँ। उसमें काफ़ी सारे फिश आप लोगों ने देखा है और मैं बोल रहा था कि मैं शायद नहीं करूँगा, लेकिन आज मैंने देखा बहुत गंदा हो चुका है, तो उसमें ड्रिफ्ट वुड भी यूज़ करना है, तो अपडेट करना है मुझे उसको और आप लोग को दिखाना है। अगर आप लोग के पास वैरायटी ऑफ Goldfish है, बहुत लोगों ने मुझे बोला है कि रेड ऑरेंडा कैप आपके पास है क्या, वो भी है मेरे पास दो। तो ये सारे फिश जो है इसी टैंक में रहने वाले हैं जब तक कि हमारा koi pond नहीं बन जाता है। तो आज हम इसको अपडेट करेंगे, इसमें हम ड्रिफ्ट वुड यूज़ करेंगे और बहुत अच्छी तरीके से इसको सजाएंगे। काफ़ी धूप है, तो चलिए आइए इस video को शुरू करते हैं।
तो बेसिकली यही वाला टैंक है जिसको आज हम लोग जो है क्लीन करने वाले हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा गंदगी हो चुका है यहाँ पे। फ़िश तो बिल्कुल हेल्थी है, किसी फ़िश को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है, कोई वाइट स्पॉट या फिर कोई डिजीज़ नहीं हुआ है, बट स्टिल हमें यहाँ से इनको ट्रांसफ़र करना है आज। एंड यहाँ पे मैंने पानी निकाला है, पहला देखिए कितना गंदा पानी निकला है। तो चलिए इनको पहले यहाँ से ट्रांसफ़र कर देते हैं।
तो गाइज़, मैं ऊपर का जो पानी है, साफ़ पानी मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ इस बकेट में। एंड यहाँ पे हम अपने फ़िश को ट्रांसफ़र कर देंगे फ़िलहाल। और ये जो सेटअप है ये मैं एक घंटे में तैयार कर लूँगा होपफुली। इसमें ड्रिफ्ट वुड वगैरह सब कुछ आएगा, आज देखते हैं कैसा कर सकते हैं। ये प्लास्टिक भी चेंज करेंगे। अगर आपको प्लास्टिक खरीदना है, आप किसी भी सामने वाले शॉप से, हार्डवेयर दुकान में जाकर आप पूछ सकते हो, आपको मिल जाएगा। एंड याद से दोस्तों, ये जो क्वालिटी है, ये वाली प्लास्टिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मतलब कि नायलॉन वाली प्लास्टिक है, तो यही लेना। उनके पास काफ़ी अलग अलग भी वैरायटी के रहेंगे, वो थोड़ा सा टाइट रहता है। कुछ प्लास्टिक ना आपको इसी प्लास्टिक में मतलब कि बहुत ज़्यादा हार्ड मिलेगा, वो मत लेना, वो जल्दी से फट जाता है एंड बहुत अच्छा नहीं होता, आप अच्छे से इसको सेट नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ से पानी निकल रहा है, ऑलमोस्ट निकल चुका है। यहाँ पे सारे फिश को भी हम ट्रांसफ़र कर देंगे।
तो फिलहाल मैंने कर दिया सभी फिश को यहाँ पे ट्रांसफ़र। तो स्पेस काफ़ी छोटा है तो हमें जल्दी से जो अपना काम शुरू करना पड़ेगा। तो गाइस देख पा रहे हो कि सारे फिश को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और अभी हमें इनको निकालना पड़ेगा यहाँ से।
मैंने कुछ प्लांट्स यहाँ रख दिए, ये प्लांट्स की हालत देखिए, ठीक ही है बट स्टिल। और ये फ़िल्टर का हालत देखिए, मतलब आप सोचिए इस टैंक में क्या हालत हुआ था हमारे, ये बहुत गंदा हो चुका है, इसको मुझे ठीक करना पड़ेगा एंड फिल्टर को भी बड़ा बनाना पड़ेगा क्योंकि अच्छे से फिल्टर हो नहीं रहा है। एक्चुअली इस चीज़ को मैं चेंज करूँगा, मे बी आज नहीं लेकिन दो तीन दिन के बाद, एंड आप लोग को दिखाऊंगा। एक नज़र डाल लीजिए यहाँ पे कितना ज़्यादा जो है गंदगी हुआ था, पर यहाँ पूरा फुल बेनिफिशियल बैक्टीरिया जिसकी वजह से हमारे फिश मरे नहीं। और अभी हम इसको पूरा साफ़ कर लेंगे। एंड मैं सोचा कि इसी पानी को यूज़ करने के लिए, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल बैक्टीरिया है, एंड अगर मैंने नया पानी यहाँ पे यूज़ किया तो फिर दोस्तों बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा फिश को एडजस्ट करने में एंड शायद हमारी फिश मर भी सकती है। इसलिए हम ये वाला पानी यूज़ करेंगे एंड जितना बाकी रिमेनिंग वाटर रहेगा वो हम फुल कर देंगे यहाँ पे। तो चलिए इसको पहले मैं सेट कर लेता हूँ। बाप रे, I think इसको साफ़ करते करते मेरा हालत ख़राब हो जाएगा।
तो ये देखिए गंदगी, पूरा एल्गी लग गया है। मैं सोचा कि इसी प्लास्टिक के ऊपर ये वाला प्लास्टिक चढ़ा दूँ, क्योंकि इसको खोलने जाऊँगा ना, क्योंकि बहुत अच्छी तरीके से सेट हो चुका है, तो इसके ऊपर डबल लेयर हो जाएगा एंड लीकेज का भी कोई चांसेस होगा नहीं। तो मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ पहले। तो गाइस मैंने क्या किया है, पूरा सेट कर लिया है। अभी यहाँ पे चारों ओर से मुझे सेल टेप लगा के इसको अच्छी तरीके से फिक्स करना है, तो मैंने इसको ऐसे छोड़ दिया सूखने के लिए ताकि अच्छी तरीके से टेप लगा सकें। एंड मैंने यहाँ पे इस कारपेट ग्रास को जो प्लास्टिक वाला है उसको मैंने अच्छे से वॉश करके नीचे बिछा दिया। एंड अभी यहाँ पे क्या क्या जाने वाला है वो आप देखना। पहले तो इसको सूख जाने देते हैं, उसके बाद ताकि हम जो ये चारों ओर निकला हुआ है इनको अच्छी तरीके से फिक्स कर पाए सेलो टेप से। नो यार, ये जंप कर दिया यहाँ पे, शिट, अरे बाप रे, शिट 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 यार। एक्चुअली माय गॉड, मुझे और चेक करना पड़ेगा, कुछ और जंप तो नहीं हुआ है। अगर मैं टाइम पर नहीं आता ना, ओ नो शिट यार। अपने गाइस इतना बड़ा हादसा होते होते बच गया, एंड वो भी हमारी जापानीज इंपोर्टेड कोई, मतलब मेरा तो दिमाग ही ख़राब हो गया था। मेरा हाथ भी एकदम, अभी ये पानी तो मैं यूज़ ही नहीं कर पाऊँगा शायद, पूरा गंदा हो चुका है। या फिर तो मैं देखता हूँ पहले अपनी फ़िश ठीक तो है। एक मिनट यार, ये जंप भी करते हैं क्या? ये मैंने फर्स्ट एक्चुअली अभी बहुत क्राउडेड है ये तो, मैं समझ में आ ही रहा है मुझे। पूरा ना पूरा इसमें गंदगी लग गया एक्चुअली इस फिश में, पर ठीक है वो एक्टिव तो है पूरा, ढकना पड़ेगा। आज ही इतना बड़ा एक हादसा होने ही वाला था यार। Guys every day is like a lesson learn for me. मेरे लिए तो ऐसा ही हो रहा है, एवरीडे कुछ ना कुछ मुझे समझ में आ रहा है। अब मुझे लग रहा था कि मैं ढकूंगा, लेकिन पता नहीं दिमाग से निकल गया एंड बस काम में लग गया था। चलो अच्छा मैंने देख लिया। तो गाइस अगर आप पॉन्ड वगैरह क्लीन करते हो ना, अगर एक साथ फिश को रख रहे हो तो ढकना ज़रूर, भूलना मत। तो गाइस ये मैंने अभी वाइड एंगल में लिया है, आप देखिए इसको मैंने इस तरीके से पूरा सेट कर लिया है अच्छी तरीके से। ऊपर के लेयर पे मैंने ये लगा दिया, नीचे ऑलरेडी ब्लू प्लास्टिक है और ये भी प्लास्टिक की क्वालिटी देखिए, ये नायलॉन की प्लास्टिक है, बहुत अच्छी प्लास्टिक है। तो इसको मैंने अच्छे से लगा लिया है। यहाँ पे बहुत स्पेस है, सिक्सटी लीटर्स ऑफ वाटर इसमें जाता है। आ चुके हैं नॉर्मल व्यू पे। मैंने यहाँ पे दो driftwoods यूज़ किए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो, एक ये है एंड एक ये है। एंड दोनों को मैंने बड़े बड़े स्टोन से जो है अटका दिया है ताकि ये ऊपर तैरते हुए ना आए। तो ये ब्लैक वाला है जो मैं लेकर आया था, ऑलरेडी फ्री में मिला था, एंड ये वाला भी मुझे फ्री में ही मिला था। इनको मैंने बॉईल किया हुआ है। अगर आपको प्रोसेस देखना है ऊपर दिए गए लिंक पर जाकर चेक कर लीजिए, या फिर तो डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। यहाँ पे कुछ स्टोन्स रख दिए एंड ये शेल्टर, ये तो काफ़ी बढ़िया शेल्टर उनके लिए मैंने देखा है। यहाँ पे काफ़ी Goldfish जाकर छुप जाते हैं, शायद रोमांस वगैरह करते होंगे, I don't know, जो भी है, इसलिए मैंने इसको फिर से रीयूज़ किया है। ऑल्सो कोई भी प्लांट्स नहीं यूज़ करेंगे,
सिर्फ मैं यूज़ करने वाला वाटर हाइसिंथ। मेरे पास काफ़ी जावा मॉस एंड बाकी प्लांट्स भी थे, लेकिन मैं उनको नहीं यूज़ कर सकता क्योंकि यहाँ पे Goldfish है। तो अब बारी आती है पानी डालने का, तो पानी डाल देंगे। तो मैंने सोचा था कि पुराना पानी भी डालूंगा जिसमें बेनिफिशियल बैक्टीरिया होगा, लेकिन नहीं डालूंगा, वो पानी बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है, तो नया पानी ही डाल देते हैं इसमें अभी फ़िलहाल।
तो गाइस पानी इस बार फुल डालेंगे यहाँ पे, और फिल्टर अभी नहीं लगाने वाला क्योंकि फिल्टर मुझे सेट करना है और फिल्टर की अभी ज़रूरत है ही नहीं क्योंकि एकदम नया तैयार हुआ है, तो फिल्टर अभी नहीं चाहिए, दो तीन दिन के बाद लाएंगे चल जाएगा। तो पानी से पहले भर देता हूँ मैं ये, ठीक है।
तो गाइस जैसे जैसे पानी भर रहा है मैं फ़िश को एक एक करके पहले तो यहाँ पे एक्लिमेट होने रख देता हूँ, नहीं तो फिर टाइम नहीं मिलेगा। ये तो डूब ही नहीं रहा है ठीक से, पानी में भरा ही नहीं है ठीक से। अब हम इनको भी कर देंगे। तो काफ़ी सारे फ़िश ऑलरेडी यहाँ पे एक्लिमेट हो रहे हैं, इसको भी साथ में भी डाल देते हैं ताकि साथ ही साथ होते भी रहे। अब जस्ट बाकी है ये बड़े दो हमारे जापानीज़ कोई, तो इनको भी करना है, बट पहले हम इनको कर लेते हैं उसके बाद। तो गाइस जब तक कि ये एडजस्ट हो रहे हैं
हम डाल देते हैं वाटर हाइसिंथ, इनको मैंने छांट लिया है। तो बेसिकली मैंने देखा है कि इस पर ये लोग बहुत सेफ फील करते हैं, इसके नीचे रहते हैं। एंड थोड़ा बहुत वाटर हाइसिंथ रखेंगे क्योंकि बाकी तो प्लांट्स हम रख नहीं सकते क्योंकि उसमें Goldfish है, सारे प्लांट्स को ये डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो गाइस ऐसा fish tank या fish pond outdoor में इतना ज़्यादा सही लगता है ना, क्या बोलूँ मैं। चलो देख लेता हूँ अभी पानी। तो पानी का टेम्परेचर ऑलमोस्ट सेम हो चुका है। अभी मैं एक एक करके सारे बैचेस को छोड़ दूंगा यहाँ पे। तो गाइस फाइनली सारे फिशेस को मैंने ऐड कर दिया है एंड आप देख पा रहे हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, बहुत ही नेचुरल लग रहा है एंड काफ़ी प्यारा लग रहा है। अभी इनको एडजस्ट होने के लिए देंगे, उसके बाद आप देखना इनकी एक्टिविटीज़, ये बिल्कुल एक्टिव हो जाएंगे। तो फिलहाल तो मैंने यहाँ पे वाटर पंप लगा के रखा है। तो गाइस आप लोग भी फॉर श्योर ऐसा कुछ कर सकते हो, आराम से प्लांट्स कलेक्ट कर सकते हो आपके आसपास से एंड फिश तो आपको हर जगह से मिल ही जाएगा। तो आप देख पा रहे हो कि मेरे driftwood बिल्कुल अच्छी तरीके से नीचे सेट है, मैंने यहाँ पे स्टोन्स वगैरह लगाया हुआ है और ऐसा लग भी नहीं रहा है कि मैंने इनको कहीं स्टोन से जो इनको ठेका लगा के रखा है, बिल्कुल नेचुरल सा फील आ रहा है। और मोस्ट इंटरेस्टिंगली जो मेरे चैनल पर हमेशा होता है वो है अंडर वाटर शॉट। तो ये देख लीजिए अंडर वाटर शॉट कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है एंड नीचे का ग्रास देखिए एकदम साफ़ हो चुका है, राइट। उस दिन मैंने आपको दिखाया था बिल्कुल गंदा था और आज देखिए बिल्कुल साफ़ हो चुका है। एंड फिश सारे के सारे एडजस्ट कर रहे हैं, थोड़ी देर के बाद ये पूरे एक्टिव हो जाएंगे। एंड देखो आप भी ऐसा कुछ कर सकते हो। एंड प्लास्टिक भी काफ़ी प्यारा लग रहा है ना पीछे ब्लू कलर का, अच्छा मतलब कि बैकग्राउंड कॉन्ट्रास्ट दे रहा है, अच्छा लग रहा है वो भी। हमारी ब्लैक Goldfish एंड साथ ही में गाइस ये शेल्टर देखिए, ये बहुत प्यारा है एक्चुअली, इसके नीचे जाके छुप जाते हैं बहुत ज़्यादा, मैंने आपको जो बताया इसलिए मैंने इसको यूज़ किया इस बार फिर से। एंड अभी हमें जल्दी से जल्दी जो है koi pond बनाना है और अच्छे अच्छे koi fish के कलेक्शन हमें करना है एंड उस पॉन्ड में सब छोड़ देना है। तो गाइस यस, अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और बताइए कुछ कमेंट होगा तो, ठीक है।
गाइस एक घंटे के बाद मैं देखने आया एंड देखो अभी फ़िश सब एक्टिव हो चुके हैं, बढ़िया तरीके से सेट हो चुके हैं ऑलमोस्ट और बहुत प्यारा लग रहा है ये। देख पा रहे हो आप। तो बताना कैसा लगा आपको ये सेटअप ज़रूर कमेंट करना दोस्तों एंड बताना कोई सजेशंस रहेगा यहाँ पे तो ठीक है? तो गाइस कमेंट ज़रूर करना और बताना कि आपको ये सेटअप कैसा लगा। तो और भी बहुत कुछ सोच रहा हूँ मैं, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही में गाइस koi pond भी बनाना है, जैसे कि बहुत लोगों को पता है तो उसका भी मुझे काम जल्दी से जल्दी शुरू करना है। तो गाइस चैनल के साथ बने रहिए और कुछ नए वीडियोस लेकर जल्दी वापस आता हूँ। Bye take care.